करते हैं आप लोग के आपके चैनल पर अब सभी को पता है कि मैं बिहार B8CAT exam के लिए continuously विडियो बना रहा हूँ तो आज जो मैं विडियो बनाने वाला हूँ कल मैंने विडियो बनाया था कि क्या minimum qualification रहेगी क्या expected cut-up क्या क्या रहने पर dependent है आज मैं बताने वाला हूँ कि जो college की city कितनी है college में कौन से college आपको कितने marks में मिलेंगे उचली विडियो को start करते हैं देखें दोस्तों सबसे पहले अगर मैं college के बारे में बात कर लूँ तो आप सभी को पताए कि यह 2024 का data दिया गया है आपका यहां पर जो university पटना के द्वारा जो है आरेभाट university उसमें total 33 colleges है दोस्तों उसमें से 3000 सीटे है ठीक उसी परकार आपके भुपेंदर नरायन मंडल university में उसके अंदर 13 college आते हैं जैसे देखें क्या है मैं आपको चीज़ बता देता हूं थोड़े से confusion हो रहे होगी कि 13 33 क्या है देखें मैं simply एक चीज़ बता रहा हूं आप लोगों को कि माल लिजे कि बिहार बीड ने exam करवाया ठीक है अब बिहार में दो universities हैं माल लेते हैं A university और B university university होते हैं उनसे भी बहुत सारे college inflated होते हैं तो यह में 10 college हो गए बी में 5 college हो गए तो इससे आपसे टोटल 15 college हो गए विहार बीड के ताद मैं वही बता रहा हूं आपको दोस्तों कि total कितने कितने college है और यह आपका कौन-कौन से university में कौन-कौन से college है ठीक है अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं आगे बढ़के मैं बात कर लूँ आपको जैप्रकास इनवर्सिटी छापरा में total 12 colleges है इसमें से 1250 सीटे है कमलिश्वर सिंग दरभंगा संस्कृत इनवर्सिटी दरभंगा जो total इसमें एक ही college है दोस्तों और इसमें total 100 सीटे है ललित न इनवर्सिटी पूर्णिया में total 7 colleges 700 बच्चे के लिए तिल्का मांजी भागलपूर इनवर्सिटी भागलपूर में total 15 college है 1500 बच्चे लोगों के लिए वही मगद इनवर्सिटी के बारे मात करें तो 47 colleges है लगवक 55700 students के लिए और मौलाना मजूर उलहक अरभी एक परशन इनवर्सिटी पत्ना में total 30 college है 3050 के लिए मुंगेर पूर मुंगेर इनवर्सिटी मुंगेर में 5 college है 500 में आप एक जिस गौर कर रहे हैं कि लगवक एक college 100 student की लगवक लगवक सीट कैपसिटी लेके बैठा हुआ दोस्तों ठीक ह इभीर कुमर सिंग आरा के बारे हम बात करें तो 20 college 2150 है total आपके जो colleges है 325 colleges है और total जो सीटे है वो आपके 3470 है तो आपको decide कर लेना है कि इनमें साबकी कौन सी college आपको पसंद है साथ साथ में आपको यह देखना है कि इस college में हमारे कितने नजदीक है कोन मेरे convenience हो पढ़ रहा है ठीक है मिरे लिए असान पढ़ रहा है चलिए बात कर लेते हैं cut up के बारे में कि क्या cut up हो सकती है इस exam के बारे में देखें सबसे पहले आपका सभी को पता है कि जो अनुज इस परसेंट लाना पड़ेगा 36 मार्श टल इस अब कर देखेंगरी सारे कुछ आ गया अब वहीं बात कर लेते हैं cut up मार्स को लेकिए मैं सबसे पहले चीज बता दो cut up मार्स किस पर dependent आते हैं इस पॉइंट के उपर होता है कि बिहार बीड़ सीटी में का पेपर कैसा था पेपर का लेवल कैसा था और कितने लोग अप्लिकेंट अपियर हुए थे मैंने कल भी बताया था कि माल लीजए कि अगर 34,000 सीटे हैं और अगर 50,000 लोगों ने फॉर्म बरा तो एक सीट के पर करीब 1.5 हो जाएगा लेकिन ओहीं अगर दिर लाग भर दिया तो आपके लगवग 5 पर करीब हो जाएगा तो यहां competition बढ़ जाएगा दोस्तु ठीक है मैंने यह तो बता दिया अगर आप लोग घर बैठे त्यारी करना चाहते हैं कहीं कोचिंग लेना नहीं साथे हैं तो चाच्चु पब्लिकेशन ने एक study book को launch किया है संपून study book है इसमें सारे syllabus को cover किया गया है दोस्तों यहां पे आपको जेनरल इंग्लीस आपको जेनरल इ मिल जाएगा तार्किंग मिल जाएगा साथी साथ में आपको बीद्याले सिच्छन अधिगम वातावरन भी मिल जाएगा इसमें आपके 600 पेपर भी मिल जा रहा है दोस्तों ठीक है साथी साथ में आपके 2100 आपके objective question मिल रहा है explanation के साहीत में ठीक है तो आप यहां पे देख सकते हो कि सारे सेलेवस दो मैंने बताया था कि जैसे से आएगा वैसे वैसे में है अब वही अगर मैं बात कर लूँ कि इस बुक को आप पर्चेश कहां से करोगे तो यह बुक को पर्चेश करने के लिए चच्छु बुक डूट कॉम फिलिपकाट अमेजन स्नैप डिल का ज आपको डिसाइड होगा मैं इसके बारे में मैं बता बैदेता हूं ठीक है छलिए फिटिखें है फिस देखें है पिस इचास्छा सास्तरी कॉलेज था यह पर आ यहँते मैं बता रहा हूं देखी खुलिटuses रुट है क्या कॉलेज था यहां पर देखें मैं बता रहा हूँ simply कि क्या से आपको college मिलने की क्या मिलने की क्या चीजे होने की उबीदे हैं देखें यहाँ पर देख सकते हैं कि दरवंगा में जो college है आपके ठीक है कमलिस्वर सिंग दरवंगा कमलिस्वर सिंग दर्मंगा हो गया यहां पर है ने एक कॉलेज़ इस उसी में देखें कैसे क्या क्या चीज़े आपको मिलेगी क्या होगा क्या नहीं होगा कि माली जै मुझे यह कॉलेज में डिमिसन लेना है तो पीछले बार जो कॉलेज आईडिय दिये थी मीनिमम रैंक आपको 46 आना में है तो आपको चार से लेके 41 राइंक के बीच में आना है तब आपको यहां पर एंडिमिसन मिलेगा ठीक है अच्छे कॉलेज है तो मुझे उमीद है कि आपको सारी जानकारी मिल गए होगी आप देख सकते हैं वैसे हैं EWS के बारे में में कि EWS में भी स्यम चीज़े ज़ चुके होंगे मुझे उमीद है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आप सभी लोगों से विदा लेते हैं थैंक